अल्जाइमर्स एक प्रकार का न्यूरोलॉजिकल विकार है जो आमतौर पर 65 वर्ष के आसपास की उम्र के लोगों को प्रभाव करता है। यह एक प्रकार की डिमेंशिया या भूलने की बीमारी है जो कई अन्य विकारों को जन्म देती है। यह बीमारी मस्तिष्क की कोशिकाओं को नष्ट होने के कारण लगातार कम होती याददाश्त और संज्ञानात्मक क्षमताओं में कमी से पहचानी जाती है। अल्जाइमर्स रोग में एक विशिष्ट प्रोटीन मस्तिष्क की दो कोशिकाओं के बीच एक दीवार बना देता है, जिससे दो कोशिकाओं के बीच आपसी संचार अवरुद्ध हो जाता है। परिणाम स्वरूप याददाश्त और सोचने समझने की क्षमता में लगातार कमी आनी शुरू हो जाती है। ग्लियल कोशिका एक प्रकार की विशिष्ट कोशिका होती है जो मस्तिष्क से अपशिष्ट और विषाक्त पदार्थों को साफ करती है। अल्जाइमर्स रोग में यह कोशिका निष्क्रिय हो जाती है। इससे कुछ प्रोटीन सहित कुछ अन्य अपशिष्ट पदार्थ मस्तिष्क में एकत्र हो जाते हैं। इस प्रोटीन को बीटा एमिलॉइड के नाम से जाना जाता है और इसके जमा होने पर मस्तिष्क कोशिकाओं के चारों ओर परतें बन जाती हैं, जो इन कोशिकाओं के बीच एक प्रकार से दीवार का काम करती है। इसके अलावा टाउ नामक एक अन्य प्रोटीन कोशिका के भीतर रेशेदार गुत्थी के रूप में जमा होने लगता है। ये सभी प्रोटीन विषाक्त होते हैं और कोशिकाओं की कार्यप्रणाली और दूसरी कोशिकाओं से इनके संचार करने की क्षमता को प्रभावित कर कोशिका को नुकसान पहुंचाते हैं। ये परिवर्तन और कोशिका विनाश विशेष तौर पर पहले हिपोकैम्पस और एंटोरहाइनल कॉर्टेक्स में देखा जाता है। मस्तिष्क के ये हिस्से मनुष्य की याददाश्त के लिए जिम्मेदार होते हैं। याददाश्त का कम हो जाना अल्जाइमर्स रोग के पहले कुछ लक्षणों में से एक है। इसके बाद सेरेब्रल कॉर्टेक्स की कोशिकाएं नष्ट हो जाती हैं, जिससे सामाजिक व्यवहार, तर्क और भाषाई क्षमताओं में परेशानी आना शुरू हो जाती है। अंत में मस्तिष्क के अन्य क्षेत्र प्रभावित हो जाते हैं और मस्तिष्क में सूजन आ जाती है, जिससे मरीज के स्वतंत्र रूप से काम कर सकने की क्षमता समाप्त हो जाती है और अंत में उसकी मृत्यु हो जाती है। इस रोग के लिए विशिष्ट उपचार खोजने के लिए निरंतर शोध जारी है। पहचान या संज्ञा की क्षमता को कम होने की गति को कम करने के साथ-साथ रोग से जुड़े व्यवहार संबंधी लक्षणों में राहत प्रदान करने के लिए विभिन्न दवाओं का उपयोग किया जाता है। एसिटाइलकोलाइन एक प्रकार का केमिकल मैसेंजर होता है जो तंत्रिका कोशिकाओं में कार्य करता है। अल्जाइमर्स में इस मैसेंजर का स्तर गिर जाता है। डोनेपेजिल और मेमेटीन कॉम्बिनेशन और डोनेजेपिल जैसे कोलिनेस्टरेज अवरोधक एसिटाइलकोलाइन का ब्रेकडाउन रोकते हैं। ये दवाएं सोच, निर्णय, भाषा के साथ-साथ याददाश्त की कठिनाइयों का इलाज करने में मदद करती है। ये बीमारी की बढ़ने की दर को भी कम कर देती हैं।
ग्लूटामेट कैल्शियम को कोशिका में पहुंचाता है। अल्जाइमर्स में तंत्रिका कोशिकाएँ ग्लूटामेट नामक तंत्रिका संचारक का बहुत अधिक उत्पादन करती हैं। अतिरिक्त कैल्शियम के जमाव से कोशिका की मृत्यु हो सकती है। मैमेटिन नामक एक दवा एनएमडीए के जमा होने वाले स्थान की प्रतिरक्षा करती है। यह वह जगह है जहाँ पर ग्लूटामेट जाकर जमा होता है। मरीज की स्थिति के आधार पर और व्यवहार और मूड के लक्षणों के आधार पर अवसाद रोधी, मनोविकार नाशक और शमन रोधी दवाएँ दी जा सकती हैं। अल्जाइमर्स रोग की शुरुआत 40 से 90 वर्ष की उम्र के बीच होती है। अधिकतर मामलों में यह 65 वर्ष से अधिक उम्र के लोगों को प्रभावित करता है। इस रोग के लक्षण निम्न हैं। याददाश्त और संज्ञान या पहचान क्षमता में लगातार कमी, भूलने की समस्या, व्यवहार, मूड और व्यक्तित्व में परिवर्तन, उलझन, परिवार के सदस्यों को शक की नजरों से देखना, निगलने, बोलने और चलने में कठिनाई। बीमारी के शुरुआती चरणों में खुद की देखभाल या सेल्फ केयर तनाव को कम करने और देखभाल करने वालों के काम को आसान बनाने में मदद कर सकती है। इस बारे में निम्न सलाह कारगर है। अपने स्वास्थ्य सेवा प्रदाताओं के साथ अच्छा तालमेल बनाए रखें। खुद में हुए परिवर्तनों को स्वीकार करें और दिए गए निर्देशों का पालन करने के लिए खुद को तैयार करें। अपने परिवार के सदस्यों की मदद से कानूनी और वित्तीय प्लानिंग करें। बीमारी के बारे में जानते रहने का प्रयास करें। इसके कारण होने वाले किसी भी बदलाव से डरे नहीं। मानसिक तनाव से स्थितियाँ और अधिक बिगड़ सकती हैं। योग और ध्यान की मदद से तनाव को दूर करें। शराब का सेवन न करें और नियमित रूप से दवाएँ लेते रहें। पर्याप्त आराम करें और ऐसी किसी बात पर जोर न दें जिसे याद रखना या सोचना मुश्किल हो। ऐसे समय में ब्रेक लेना अक्सर मददगार सिद्ध होता है। जब भी कहीं बाहर जाएँ तो अपने पास आपातकालीन संपर्क के विवरण के साथ एक पहचान पत्र जरूर रखें। अल्जाइमर से पीड़ित व्यक्ति की देखभाल के लिए परिवार के सदस्यों या नर्सों को बहुत धैर्य, समय और प्रबंधन की आवश्यकता होती है। अल्जाइमर्स के मरीज के साथ बातचीत करना बहुत महत्वपूर्ण है। इस बात का ध्यान रखें कि आप उससे धीरे-धीरे और विस्तार से बात करें। अचानक बातचीत का विषय न बदलें। दो अलग-अलग विषयों पर बात करने के बीच में थोड़ा समय लें ताकि मरीज भ्रमित न हो। किसी भी काम को पूरा करने के लिए धीरे-धीरे चरणबद्ध तरीके से निर्देश दें और हर निर्देश के बाद उसे पूरा होने का इंतजार करें। मरीज को चार्ट और घड़ी दिखाकर रोजाना के काम जैसे कि ब्रश करना, शेविंग करना आदि के लिए प्रोत्साहित करें। इस चार्ट को इस प्रकार से बनाएँ कि यह आसानी से पढ़ा जा सके, घड़ी के पास रखा हो और मरीज की पहुँच में हो। इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स, रेजर और गर्म पानी को मरीज की पहुँच से बाहर रखें। कुछ जगहों पर एंटी स्किड मैट और हैंड ग्रैब लगाकर मरीज को गिरने से बचाया जा सकता है।
कपड़े पहनने के विकल्प स्पष्ट और संक्षिप्त रखें। मरीज को शरीर के अंग और उससे संबंधित परिधान पहनने में मदद करें। भोजन के समय टेबल और आसपास में कोई ऐसी चीज न रखें जिससे मरीज का ध्यान भटके। एक साथ बहुत से बर्तन और व्यंजन खाने के टेबल पर न रखें, इससे मरीज भ्रमित हो सकता है। आप मरीज के साथ भोजन करें और एक समय में थाली में एक ही व्यंजन रखें। मरीज के साथ भोजन कर कर आप उसे स्वतंत्र रूप से खाने के लिए प्रोत्साहित कर सकते हैं। अतिरिक्त दवाओं और अन्य हानिकारक या विषाक्त उत्पादों को मरीज की पहुंच से बाहर रखें। सभी दवाओं को दवाओं के डब्बे में व्यवस्थित करें और पहले से तैयार टाइम चार्ट की मदद से मरीज को समय पर दवा लेने में मदद करें। बाथरूम की कुंडी ऐसी रखें जो आसानी से और दोनों तरफ से खोली जा सके। अगर मरीज के साथ दुर्घटना हो जाती है तो उसका सहयोग करें और संयम बनाए रखें। मरीज को बाथरूम के उपयोग के लिए बार-बार याद दिलाते रहें। बाथरूम को साफ, सूखा और आरामदायक रखें जिससे मरीज उसे दूसरे व्यक्ति के सहयोग के बिना अपने आप इस्तेमाल कर सके। बाथरूम में फ्लश और हाथ धोएं जैसे साइन बोर्ड लगाकर रखें। आप बाथरूम का दरवाजा खुला भी रख सकते हैं, इससे मरीज के लिए इसका इस्तेमाल करना सुलभ हो जाएगा। प्रभावित व्यक्ति को नियमित तौर पर किसी न किसी ध्यान बांटने वाली और मनोरंजन की गतिविधि में लिप्त रखें। कला, संगीत, नृत्य और विभिन्न प्रकार के व्यायाम व्यक्ति को हंसमुख और आत्मविश्वास से पूर्ण बनाए रखते हैं। प्रत्येक गतिविधि को पहले आप आरंभ करें और फिर प्रभावित व्यक्ति को आपसे जुड़ने के लिए प्रोत्साहित करें। इस बात का खास ध्यान रखें कि आसपास का माहौल शोर रहित और शांत हो।